हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। तो आप लोग भैया जुड़ चुके हैं ICSE Connect के यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। आज हम लोग आपको दिखाने वाले हैं कि hindi का जो पेपर आता है वो कैसा आता है। ये जो पेपर हमने लिया है ये सेकंड लैंग्वेज का पेपर है और दूसरी चीज़ ये 2023 का पेपर है, ठीक है। अभी इस साल वाला पेपर नहीं आया है, तो अभी हम आप लोगों को 2023 का भी 23 का ही क्वेश्चन पेपर दिखाने वाले हैं, ठीक है। वैसे तो बाकी क्वेश्चन पेपर में इस बार बोर्ड ने काफ़ी चेंजेस किए हैं, बट अभी हमारा जो hindi का पेपर है वो नहीं आया है, तो अभी हम इसके चेंजेस के बारे में बात नहीं करेंगे। बट जैसे ही अगर पेपर हमारा आता है और उसमें कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं तो हम आपको डेफिनेटली वो तुरंत बता देंगे और उसी पैटर्न पे प्रैक्टिस कराएंगे। फिलहाल के लिए हम अभी आपको ये पेपर दिखा रहे हैं और ऐसे वैसे भी अभी हमें क्या करना है, हमें अपना सिलेबस कवर करना है, तो अभी हमें एग्जाम के पेपर से कोई मतलब नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग इसके लिए परेशान मत होइए कि सर हम पेपर कैसे कर पाएंगे, कैसा आएगा, क्या है, कुछ नहीं है। अभी हमें क्या करना है, केवल अपना कॉन्सेप्ट पढ़ना है। सबसे पहला जो हमारा काम है वो हमारा काम है हमें कॉन्सेप्ट खत्म करना है। कॉन्सेप्ट खत्म करने के बाद हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस पेपर्स की तरफ बढ़ेंगे। तो अभी हमारे पास सफिशियंट टाइम है कि हम पहले कॉन्सेप्ट खत्म कर लें। कॉन्सेप्ट खत्म करने के बाद हम अपने पेपर्स पे आएंगे और आई होप आई होप तब तक आपका जो पेपर होगा वो हो जाएगा पब्लिश, ठीक है। तो हम उसी पैटर्न पे चलेंगे। फिलहाल एक पेपर का पैटर्न आपको दिखाने के लिए मैंने ये डाउनलोड किया है और आपको मैं दिखा रहा हूं। सबसे पहली बात, 80 नंबर का आपका पेपर आएगा, ये बात आपको पता है, ठीक है। तीन घंटे इसमें आपके पास होंगे, लेकिन ये तीन घंटे पेपर करते करते कब बीत जाएंगे ये हमें नहीं पता चलता है। तो सबसे बड़े काम हमारे पास ये होता है कि जब हम अपना एग्जाम दे रहे होते हैं, क्योंकि हमारा एग्जाम कैसा है, थ्योरेटिकल एग्जाम है, और थ्योरेटिकल एग्जाम में हमारे पास सबसे बड़ी कमी जो होती है वो होती है टाइम की कमी होती है। किसकी कमी होती है? टाइम की कमी होती है। तो टाइम की कमी को कैसे कंप्लीट कर सकते हैं? टाइम की कमी को हमेशा करते हैं मैनेजमेंट से। कैसे? मैनेजमेंट करके, ठीक है। टाइम का मैनेजमेंट करके हम टाइम की कमी को कर सकते हैं और इसका अलॉटेड जो हमारा टाइम है उसको हम बहुत प्यार से कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। पहली बात ये हो गई। दूसरी बात, आप देखोगे यहां लिखा होगा answer to this paper must be written on the paper provided, ठीक है। You will not be allotted to wrote uh, to write during the first 15 minute, ठीक है। उसके बाद दिस टाइम, ये तो आपका सबका प्रिकॉशंस है, क्या क्या कैसे कैसे चलना है। अगली बात, section A is compulsory, all question in section A must be answer. मतलब जो आपका सेक्शन ए है उसे सारे बच्चों को करना है और सारे आंसर आपको उसमें देने कंपलसरी है, उसमें हमारे पास कोई भी चॉइस, कोई भी ऑप्शन नहीं है। उसके बाद कहते हैं अटेम्प्ट एनी फोर क्वेश्चंस, देखना है any four questions from the section B, answering at least one question each from the two books, ठीक है, you have studies and any two questions from the same book you have studied. ठीक है, तो ये दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि जो हमारा सेक्शन ए होगा उसके हमें सारे के सारे क्वेश्चन करने हैं। वहां पे हमारे पास ऐसी कोई लायबिलिटी नहीं है, कोई भी हमारे पास ऐसा सुविधा नहीं है कि हमारे पास वो ऑप्शन में हो, विकल्प में हो। दूसरी चीज, जो हमारा सेक्शन बी होगा उसमें हमारे पास एनी फोर क्वेश्चंस हमको अटेम्प्ट करने हैं, at least one question from the each two books. जो दो किताबें आपने पढ़ी हैं उसमें से एक एक क्वेश्चन आपको करना ही करना है, और any two questions from the same book you have studied, और एक दो क्वेश्चन किससे करने हैं, सेम बुक से जो आपने पढ़े हुए हैं। ठीक है, the marks from uh, from the questions और part of the questions are given in the bracket. तो मतलब ये देखिए, जैसे यहां पर आपको दिया हुआ है कि कौन सा सेक्शन कितने नंबर का है। पहला सेक्शन दिख रहा है हमारे पास सेक्शन ए, और जैसा कि आपने अभी यहां भी पढ़ा कि attempt all questions from the section, तो सारे क्वेश्चन आपको यहां पे अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। आइए अब देखते हैं कि यहां पर कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। From question number one, question number one कहता है कि राइट अ शॉर्ट, क्या लिखा है, शब्दों पर ध्यान देना, short comprehension in Hindi for approximately two fifty words. तो ध्यान रखना है कि ये मैक्स टू मैक्स, कितना मैक्स टू मैक्स 250 या 260 हो, उसके ऊपर हमें नहीं जाना है, क्योंकि अगर हम उसके ऊपर जाने के ऊपर जाएंगे तो हमारा भाई टाइम लॉस होगा और हमें टाइम ही बचाना है। तो 250 वर्ड्स में आपको क्या करना है, any one of the following topics. आपके पास यहां पर देखेंगे तो हमारे पास यहां पर चार टॉपिक दिए हुए हैं, topic number one, topic number two, topic number three और टॉपिक नंबर फोर। ठीक है, देख लो, उसके बाद कोई टॉपिक है, पांच टॉपिक हैं। हाँ, यहां पर हमारे पास पांच टॉपिक हैं और इन पांचों टॉपिक में से आपको कोई एक टॉपिक ऐसा सेलेक्ट करना है, पांच टॉपिक में से आपको कोई एक टॉपिक ऐसा सेलेक्ट करना है जिस पर हम ढाई सौ शब्द लिख सकें, और इसके लिए आपको पंद्रह नंबर मिलने वाले हैं। अगर आपने सारे शब्द अच्छे अच्छे लिखे, आपने वर्तनी अच्छी रखी, वर्तनी मतलब अपने वर्ड्स को करेक्ट रखा, तो आपको यहां पर भैया पंद्रह नंबर मिलेगा। ठीक, अब देखते हैं सर टॉपिक कैसा आता है। तो टॉपिक आपके लाइफ से रिलेटेड होगा, ठीक है, रियल लाइफ इश्यूज से रिलेटेड होगा। ठीक है, जैसे देखो पहला टॉपिक हमसे कह रहा है कि जीवन में खेल कूद मनोरंजन प्रदान करने के साथ साथ सुख समृद्धि भी देता है। विद्यार्थी जीवन में इसकी उपयोगिता बहुत अधिक है। अपने किसी प्रिय खेल का वर्णन करें तथा यह खेल भविष्य में आपको कैसे लाभान्वित कर सकता है। निबंध में अपनी भविष्य की योजनाएं भी बताएं। तो ये क्या है, आपका एक शॉर्ट एसे है, इसमें आपको एक एसे लिखना है और आपको बताना है कि जो हमारे जीवन में खेल कूद या मनोरंजन है ये कैसे हमारी लाइफ को लाइफ पर इफेक्ट डालता है, कैसे उसके गुड्स हैं, कैसे उसके बैड्स हैं। तो ये सारी चीजें आप अपनी रियल लाइफ से अगर उठा के लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे। टॉपिक नंबर टू लिखा है कि परोपकार की भावना लोक कल्याण से परिपूर्ण है।
ठीक है, हमें भी परोपकार से भरा जीवन ही जीना चाहिए, इस विषय को स्पष्ट करते हुए अपने विचार लिखिए। क्लियर? बस हमें यहां क्या करना है, हमारे जो टॉपिक है उसको समझ लेना है कि क्या कहना चाह रहा है। अगला कह रहा है देखो ये आपका क्या हो गया, ये टॉपिक क्या हो गया, मानवता से हो गया, है ना, एथिक्स से हो गया। किससे हो गया? एथिक्स से, मतलब हमारे लाइफ के क्या एथिक्स होने चाहिए उससे हो गया। इसका क्या हो गया, ये आपका लाइफ रिलेटेड हो गया, ठीक है, लाइफ रिलेटेड हो गया। उसके बाद ये हमारा क्या हो गया, सोशल हो गया। देखो कैसे कैसे चीजें पूछ रहा है, ये सोशल हो गया, जैसे लिखा है स्वच्छता अभियान में सरकारी तंत्र की तंत्र की अपेक्षा नागरिकों की जागरूकता अधिक प्रभावशाली मानी जाती है। जनता के सहयोग से ही देश स्वच्छ सुंदर बन सकता है। आप इस कथन पर कहां तक सहमत है, इसको स्पष्ट करिए। तो क्या है, ये सोशल टॉपिक है, सोशल टॉपिक पूछा गया। उसके बाद देखो लिखा है एक मौलिक कहानी लिखिए जिसके अंत में यह स्पष्ट हो कि जाको राके साइयां मार सके ना कोई। तो इसको लेकर आपको एक ऐसी स्टोरी बनानी है जहां पर इस पंक्ति का जाको राके साइयां मार सके ना कोई का मतलब यह होगा कि भैया जिसके ऊपर प्रभु की कृपा है उसे कौन मार सकता है या उसे कौन आ, कष्ट पहुंचा सकता है या हानि पहुंचा सकता है। ठीक है, तो ये आपका इसको लेकर ऐसी एक कहानी बनानी है। पांचवा टॉपिक देखो, यहां पर आपको एक फोटो भी दी हुई है और यहां लिखा हुआ है नीचे दिए गए चित्र को ध्यान, मतलब आपको यहां फोटो देखकर फोटो देखकर क्या करना है इसको बताना है। यहां लिखा है ध्यान दीजिए और चित्र के आधार पर बनाकर उसका परिचय देते हुए कोई लेख कोई लेख, घटना या कहानी लिखिए। मतलब इस तरह की फोटो देखकर आपको कोई कहानी, कोई लेख, कोई घटना याद आती है तो वो आप लिखिए जो कि चित्र से सीधे संबंधित हो। अब आप खुद ही देखो इस चित्र को देखकर आपको क्या याद आता है। यहां पर देखो, यहां पर जो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात बच्चे हैं जो कि जमीन में ही बैठे हैं और पत्तल में कुछ थोड़ा बहुत आई थिंक चावल है, इसके पास सब्जी भी है इसके पास, ठीक है, इन दोनों की पत्तल खाली है। तो इसको देखकर आपके मन में क्या घटना उत्पन्न हो रही है, यहाँ पे आपको पहली बात तो मुझे जहां तक फील हो रहा है आपको एक गरीबी का दृश्य, एक गांव का दृश्य दिखाया जा रहा है। तो इस तरह का एक पिक्चर मिलेगा। फिलहाल पांच हमारे पास टॉपिक होते हैं, एक टॉपिक उसमें से कोई ना कोई सरल होता है। अगर आपको ये सब कॉम्प्लिकेटेड लगता है तो आप ऊपर के चार टॉपिक को उठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, कहीं कोई समस्या नहीं आएगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे कहता है write a letter in a Hindi in approximately 120 word on any one of the topic which is given. कितने नंबर का है सर? सात नंबर का है। यहां पर देखो तीन हम दो हमारे पास टॉपिक हैं, इनमें से किसी एक पर हमें ऐसे लिखना लिखना है। पहले पे लिखा है कि आपका छोटा भाई अपना अधिकांश समय कहां देता है? मोबाइल फोन के उपयोग में बिताता है। मोबाइल फोन के अधिक उपयोग होने से होने वाली हानियों का उल्लेख करते हुए आप अपने छोटे भाई को एक पत्र लिखो। ठीक, तो इसमें क्या है, इस इस पत्र का क्या होगा, लैंग्वेज क्या होगा, चेंज होगा।
ठीक है, इस पत्र का लैंग्वेज चेंज होगा, पहली बात। दूसरा कह रहा है कि आपके क्षेत्र में मलेरिया तथा डेंगू का प्रकोप बढ़ गया है, इसकी रोकथाम के लिए आप किसको लिखोगे? एक नगर निगम के अध्यक्ष को एक पत्र लिखोगे। मतलब ये कैसा लेटर होगा? ये आपका लेटर हो जाएगा बेटा ऑफिशियल लेटर हो जाएगा। कैसा लेटर हो जाएगा? आप किसी एक ऑफिशियल पर्सन को, किसी एक जिम्मेदार व्यक्ति को एक पत्र लिखोगे, आपका ये ऑफिशियल लेटर हो जाएगा। आप नगर निगम को किसी संस्था को लेटर लिख रहे हो, ठीक है। तो पहला वाला कैसा होगा? आपका कैजुअल लेटर होगा, क्योंकि आप किसको लिखोगे? अपने भाई को लिख रहे हो। यहां क्या लिखा हुआ है? उसे पत्र लिखिए, यानी कि अपने छोटे भाई को लिख रहे हो, तो कैजुअल लेटर हो गया। तो आप ऐसे और लेटर में समझ गए कैसे क्या करना है। अब आ जाओ, अभी ये सब हम आपको खाली दिखा रहे हैं। जब हम कोर्स में एनरोल होंगे तो हम आपको ये सारी चीजें बताएंगे कि कैसे हमें एक लेटर लिखना है, कैसे ऑफिशियल लेटर लिखना है, कैसे नॉन ऑफिशियल लेटर लिखना है। अपने मित्र, दोस्त या भाई को लिख रहे हैं, कभी स्कूल में छुट्टी के लिए लिख रहे हैं, है ना, कभी किसी मंत्री को, नेता को, या किसी अध्यक्ष को, या किसी पार्षद को <coughs> अपनी समस्या के लिए जब लेटर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर जैसे थ्री पे आओगे, लिखा है read the passage given below and answer in Hindi the question that following using your own word. देखना बेटा यहां लिखा है your own words as far as possible. निम्नलिखित गद्यांश को ध्यान से पढ़िए और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों को प्रश्नों के उत्तर हिंदी में लिखिए और उत्तर यथासंभव आपके अपने शब्दों में होना चाहिए। मतलब ये आपको बुकिश लैंग्वेज से हटने के लिए बोल रहा है और बोल रहा है कि आप जो भी लिखो वो अपनी लैंग्वेज का यूज करके लिख लो। क्लियर? देखो यहां लिखा है संत कबीर ने स्थान स्थान पर जाकर पर्याप्त भ्रमण किया और घुमक्कड़ होने के कारण उनकी भाषा में अरबी, फारसी, भोजपुरी, मगही, पंजाबी, राजस्थानी आदि अनेक भाषाओं के शब्द आ गए और उनकी बोलचाल ही बोलचाल की अनपढ़ भाषा विविध आंचलिक शब्दों या उक्तियों तथा अपभ्रंश शब्दों से युक्त है। इसलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसे सधुक्कड़ी भाषा कहकर पुकारते हैं। वैसे ही वैसे उनकी भाषा किसी प्रकार की हो, परंतु उन्होंने भाषा का भाषा पर पूर्ण अधिकार था। अब ये लंबी सी कहानी है और इसे आपको पढ़ना है। उसके बाद यहां पर हमारे पास दो दो नंबर के कितने, दो दो नंबर के हमारे पास पांच क्वेश्चन, यानी कि टोटल दस नंबर के हमारे पास पांच क्वेश्चन आए हैं और हमें इसका आंसर लिखना है। क्या लिखा है? कबीर का स्वभाव कैसा था और उनके उन्हें उसके कारण उन्हें क्या कहा जाता था, आपको ऊपर मिल जाएगा। कबीर की भाषा में कौन कौन सी विशेष विशेषताएं पाई जाती थी, तो सिंपल सा लिख दो, कबीर के कबीर के पास कबीर को बहुत सारी भाषाएं आती थी, जो जो भाषाएं ऊपर लिखी हैं, इसी वजह से जो है उनकी एक विशेष भाषा मिली। उन्हें एक विशेष भाषा, जो उनकी जो राइटिंग होती थी, जो कविताएं होती थी, उसे एक विशेष भाषा के रूप में जाना जाता था, जिसे हम सधुक्कड़ी कहते हैं। इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। आचार्य रामचंद्र रामचंद्र शुक्ल ने कबीर की भाषा के विषय में क्या कहा? बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान होने के कारण उनकी भाषा में उन सभी भाषाओं की झलक दिख रही थी, जिसके कारण रामचंद्र शुक्ल ने उनकी भाषा को क्या कह दिया?
सधुक्कड़ी कह दिया। ठीक है, सिंपल सा आंसर है, दो नंबर का करना है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कबीर की भाषा के संबंध में क्या कहा है? अब ये देखो यहां लिखा हुआ आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन सत्य ही है। सच पूछा जाए तो आज तक हिंदी, मतलब इसके ऊपर उन्होंने कहा होगा, ऐसे जबरदस्त व्यंग लेखक पैदा ही नहीं हुए। इन्होंने कहा है कि कबीर जैसे व्यंग लेखक नहीं पैदा हुए, उसकी साफ चोट करने वाली भाषा, बिना कहे सब कुछ कह देने वाली शैली, अत्यंत सही किंतु अत्यंत तेज प्रकाशन अनन्य असाधारण है। तो यही चीज आपको उठा के यहां लिख देना है। इजी है पेपर, बहुत इजी है। बस जो खेल होता है वो पूरा टाइम मैनेजमेंट का होता है, और आप जितना भी मेंटल स्ट्रेस कम लोगे उतना ज्यादा आपका पेपर अच्छा जाएगा और आप 80 में 80 का स्कोर कर पाओगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो लिखा है कबीर की भाषा को मुक्त भाषा क्यों कहा जाता था? भैया कबीर जो है अरबी, फारसी, उर्दू ये सारी भाषाओं को जानते थे। बहुत सारी भाषाएं जानने की वजह से वो सधुक्कड़ी में लिखते थे, और अलग अलग भाषाओं में लिखने के कारण उन्हें क्या कहा जाता था कि भैया ये जो है फ्री लैंग्वेज यूज करते हैं, मुक्त भाषा का यूज करते हैं, इसीलिए ऐसा कहा गया। ठीक है, इसको पढ़ोगे तो आराम से समझ में आ जाएगा। अब देखो छोटे छोटे प्रश्न क्या क्या, एक नंबर एक ये आपके आ गए। यहां लिखा है चौथा प्रश्न बहुत सरल है, इसमें आपसे पूछा गया निर्देशानुसार आपको आंसर लिखना है, पूछ रहा है ये आठ नंबर का है। पहला प्रश्न आपसे पूछ रहा है निश्चेष्ट, निश्चेष्ट, निश्चेष्ट का आपको विलोम बताना है, तो आप आराम से चार में से देख के बता दोगे जब पढ़े होगे। तालाब का पर्यायवाची बताना है, बिल्कुल आराम से बता दोगे आप, ये सब मैं आपको पढ़ा दूंगा, कोई समस्या नहीं आएगी, आप चुटकी बजाते आंसर कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे देखो, उसके बाद आपसे कह रहा है काला भाववाचक संज्ञा बनाओ, तो भैया काला का क्या हो जाएगा, कालात्मक हो जाएगा, बिल्कुल आराम से बना लोगे। भारत का विशेषण, भारत का विशेषण बना दो तो आपका क्या बना दोगे, भारतीय बना दोगे, एकदम इजी है। अभिलाषा का शुद्ध रूप बताइए, तो यहाँ ये वाला शाह नहीं होता है, यहाँ होता है अभिलाषा, ये वाला शाह होता है, ठीक है, तो ये आराम से हो जाएगा। फिर आपका कौन सा क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन है, कह रहा है घी के दिए जलाने का मुहावरा मतलब क्या है, खुशी मनाना या बहुत प्रसन्न होना, इन दोनों में से आपका कोई भी एक आंसर आ जाएगा, तो ये भी बहुत इजी है। उसके बाद आपका जो एट्थ क्वेश्चन है, मतलब एक एक नंबर का आठ क्वेश्चन है, one number each for a question. निम्नलिखित निर्देशन निर्देशानुसार उचित वाक्य बताइए। लिखा है धर्म का मानव, धर्म का मानव मन पर प्रभाव पड़ता है, वाक्य में आपको प्रभावित शब्द का प्रयोग करना है। धार्मिक, धार्मिक मानव सबको प्रभावित करता है, धर्म मानव मन को प्रभावित करता है, मानव के मान को धर्म प्रभावित करता है और मन को प्रभावित करने वाला मानव धर्म है। तो ये सारे गलत हैं और ये क्या होगा आपका, यही वाला सही होगा, क्योंकि धर्म मानव मन को क्या कर देता है बाबू, प्रभावित कर देता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट आ जाओ। तो यहां तक देखिए, और ये इसका लास्ट क्वेश्चन है, और ये आपसे पूछ रहा है कि उचित वाक्य बताइए, मतलब आपको सही वाक्य बताना है और वाक्य में कर दिया का प्रयोग कीजिए।
कर दिया का प्रयोग आपको करना है। लिखा है कि रोम का राजा भीषण रोगों से पीड़ित हो गया। रोम के राजा को भीषण रोगों ने पीड़ित कर दिया। रोम के राजा को एक भीषण रोग ने पीड़ित कर दिया। रोम के राजा को एक भयानक रोग ने पीड़ित कर दिया, या रोम के राजा को एक रोग ने भयानक पीड़ित कर दिया। ठीक है, अब सिंपल सी चीज है, आपको नॉर्मल नॉर्मल चीजें पढ़नी है, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं होगी। एक एक नंबर वाले तो आप आठ नंबर तो ऐसे ले आओगे, ठीक है, बस एक बार जैसे आपने कॉन्सेप्ट समझा, खेल खत्म। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ भाई, स्टार्ट नहीं किए थे यार, अच्छा ठीक है, ठीक है, तो आज के लिए हम यहां तक रखते हैं सेक्शन ए, और अब हम सेक्शन बी आपको नेक्स्ट एग्जाम में बताएंगे, मतलब नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। तो यहां तक रखते हैं आपका आंसर, बाकी सेक्शन बी का जो डिस्कशन है वो हम अब आपको नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। ठीक है, तो भैया तैयार हो जाओ, जुड़ जाओ ICSE Connect से। hindi के लिए पूरी जिम्मेदारी हमारी है, एक एक क्वेश्चन आपका सही होगा, 80 आउट ऑफ 80 आपको लाना है, इस चीज को याद रखना है। ठीक है, ताकि प्रतीक सर से हम लोग का कंपटीशन बना रहे, वो कंप्यूटर में सबको 100 ऑन 100 लेके आ रहे हैं, तो हम लोग लैंग्वेज में 80 ऑन 80 लेके आएंगे। Okay, bye bye, thank you.